Combination of capacitor, combination of capacitor. देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास केवल दो दो माइक्रोफैराड के capacitor हैं सपोज, और सपोज आपको 5 माइक्रोफैराड की कैपेसिटेंस की ज़रूरत है, तो आप डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस करके कैपेसिटेंस की डिज़ायर्ड वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो इसीलिए जिस तरह से रजिस्टर में जो आपने टेंथ में पढ़ा है ना कि रजिस्टर में सीरीज़ कॉम्बिनेशन करते हैं और दूसरा क्या करते हैं पैरेलल, वैसे ही कैपेसिटेंस में भी सीरीज़ और पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है। तो जैसे मान लीजिए, तो पहला कॉम्बिनेशन है सीरीज़ कॉम्बिनेशन। देखिए मान लीजिए मैंने तीन capacitor का एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, और सपोज आपने ये सी वन है, ये सी टू है, ये सी थ्री है, and you have connected this capacitor to V volt. और सेम में पैरेलल भी ले रहा हूँ, पैरेलल कॉम्बिनेशन कि आपने तीन कैपेसिटर्स लिए हैं और आपने इसको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, that is across V volt, C one, C two, C three. Suppose इन दोनों का जो इक्वलेंट है ना वो सी है, सी इक्वलेंट है, and it is connected to V voltage. और मान लीजिए यहाँ से चार्ज क्यू जा रहा है, यहाँ से भी चार्ज क्यू जा रहा है, यहाँ से भी चार्ज क्यू जा रहा है। देखिए इक्वलेंट का मतलब क्या होता है? इक्वलेंट का मतलब ये होता है ना कि अगर ये तीन capacitor हैं, if it is replaced by this capacitor, तो जो इफेक्ट होगा वो क्या होगा, सेम होगा। और इफेक्ट क्या है तुम्हारा, क्यू। तो आपको दिख रहा है ना ये तीनों capacitor भी वी वोल्टेज के अक्रॉस कनेक्टेड है, ये सिंगल capacitor भी वी वोल्टेज के अक्रॉस कनेक्टेड है, तो इफेक्ट क्या आ रहा है, सेम आ रहा है ना। वैसे ही आप इन तीनों की बात भी कर सकते हो कि इन तीनों कैपेसिटर्स को आपको दिख रहा है ये पैरेलल में कनेक्टेड है, and this parallel combination is connected across V voltage, तो जो चार्ज आ रहा है वो क्या आ रहा है, क्यू। तो इस दोनों ही केसेस में इफेक्ट भी क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। तो इक्विवेलेंट का मतलब ये होता है कि if this three capacitor is replaced by some single capacitor and it is connected to the same voltage V, then the effect that charge is actually क्या होगा, सेम होगा। एक बात बताइए, देखिए सीरीज कॉम्बिनेशन में अगर आप capacitor को करोगे तो basically irrespective of the value of capacitance उसके अक्रॉस चार्ज क्या होगा, सेम होगा। मतलब इस वाली प्लेट पे क्यू आ जाएगा, इस पे माइनस क्यू, इस पे वापस क्यू, माइनस क्यू, क्यू, और ये क्या हो जाएगा, माइनस क्यू। इसका मतलब अगर कैपेसिटेंस कुछ भी है, C one, C two, C three कुछ भी है, लेकिन आपको दिख रहा है ना तीनों पे चार्जेस क्या आया, सेम आया। मतलब सीरीज कॉम्बिनेशन में charge on capacitors will be क्या होगा? सेम होगा। ठीक है, तो अब जैसे मान लीजिए जब ये V voltage इस तीनों capacitor के अक्रॉस कनेक्टेड है, तो मान लीजिए इसके अक्रॉस वोल्टेज जो आ रहा है ये V1 आ रहा है, ये V2 आ रहा है और ये मान लीजिए V3 आ रहा है। <clears throat> तो आप V को क्या लिख सकते हो? आप V को लिख सकते हो ना V1 plus V2 plus क्या लिख सकते हो? V3। तो यहाँ पे V की वैल्यू क्या हो जाएगी? V1 plus V2 plus क्या हो जाएगी? V3। और <clears throat> यहाँ से V की वैल्यू क्या होगी? देखिए मैंने आपको बताया ना कि फॉर capacitor Q equals to क्या होता है? सी वी, मतलब V की वैल्यू क्या हो जाएगी? Q upon क्या होगी? C। तो V की जगह पे तो आप रख दो Q by C या C equivalent, sorry. V one की जगह पे क्या रखोगे इसी फॉर्मूले के हिसाब से? कितना चार्ज है? Q, कितनी कैपेसिटेंस है? C1, तो Q upon क्या होगा? C1। तो ये हो जाएगा Q upon C one. V two की जगह पे Q upon C two, V three की जगह पे Q upon क्या होगा? C3। ये Q Q Q ये सब कैंसिल, मतलब वन अपॉन सी इक्वलेंट की वैल्यू क्या आ रही है? One upon C one plus one upon C two plus one upon क्या आ रही है? सी थ्री। मतलब जब आप इसको सीरीज में कनेक्ट करोगे तो capacitor का इक्विवेलेंट कैसे निकलेगा? जैसा कि रजिस्टर में पैरेलल में निकलता है। समझ में आ गया आपको? अब इस वाले केस की बात करते हैं। जब आपने इस V voltage को इन तीन कॉम्बिनेशंस के अक्रॉस लगाया है ना, तो मान लीजिए इसमें चार्ज Q1 जा रहा है, इसमें चार्ज Q2 जा रहा है, इसमें चार्ज कितना जा रहा है? Q3। देखिए जब आप ना कैपेसिटेंस को पैरेलल में लगाओगे तो वोल्टेज तो सब में सेम है ना, तो जैसे अगर आप देखो Q equals to C V है ना, V तो सब में सेम है, मतलब Q किसके प्रोपोर्शनल होगा? C के। मतलब जिस ब्रांच में ज़्यादा कैपेसिटेंस होगा उसमें चार्ज की वैल्यू भी क्या होगी? ज़्यादा होगी। मतलब जब आप पैरेलल में कंबाइन करोगे ना capacitor को, तो वो पर्टिकुलर capacitor जिसकी कैपेसिटेंस ज़्यादा है वो ज़्यादा चार्ज को क्या करेगा? होल्ड करेगा। क्लियर हो गया आपको? तो आपको दिख रहा है ना कि अगर मैं यहाँ पे कंजर्वेशन ऑफ चार्ज लगाऊं, जैसे यहाँ पे Q जा रहा है तो वो तीन चीज़ों में डिवाइड हो रहा है ना, तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो? Q equals to Q one plus Q two plus क्या लिख सकते हो? Q three. Q की जगह पे ये वाली वैल्यू रख दो, C equivalent into क्या होगा? V। Q one की जगह पे क्या रखोगे? सी वन इंटू क्या होगा? V। Q to की जगह पे क्या रखोगे? सी टू इंटू we. और क्यू थ्री की जगह पे क्या रखोगे? सी थ्री। तो यहाँ पे क्यू वन की जगह पे क्या रखोगे? C one into V, Q two की जगह पे सी टू इंटू we, और ये क्या होगा? सी थ्री इंटू we. ये वी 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 सारे कैंसिल, मतलब सी इक्वलेंट की वैल्यू क्या आ रही है? C one plus C two plus क्या आ रही है? सी थ्री।
समझ में आ गया? तो अगर कैपेसिटेंस पैरेलल में होगा तो वो ऐड कैसे होगा? सीरीज़ में। और जब वो सीरीज़ में होगा तो कैसे ऐड होगा? पैरेलल में। इसमें ना केवल ट्वेल्थ के हिसाब से दो चीज़ों की ज़रूरत है ध्यान रखने की। कैपेसिटेंस सीरीज में होगा तो irrespective of the value of capacitance charge will be same. If it is connected across a parallel voltage तो according to the capacitance value it is going to hold the charge. The capacitor whose values is larger will hold क्या होगा? लार्जर अमाउंट ऑफ चार्ज। जिसकी वैल्यू कम होगी that is going to hold क्या होगा? स्मॉलर अमाउंट ऑफ चार्ज। समझ में आ गया आपको? क्लियर हो गया? करिए नोटिस है। देखिए नेक्स्ट लिखिए, force between,
बहुत अच्छा। आलू आलू लाओ।
force between plates, force between plates of a capacitor, force between plates of a capacitor. देखिए जैसे मान लीजिए आपके पास दो, एक capacitor है और सपोज एक पे चार्ज क्यू है और एक पे चार्ज क्या है, माइनस क्यू है, ठीक है। तो हर एक प्लेट दूसरे पे क्या लगाएगी, फोर्स लगाएगी। देखिए इसकी ना, ये जो force between the plates of a capacitor है ना, इसकी ज़रूरत हमें है energy stored in a capacitor को डिराइव करने के लिए। डेरिवेशन बोर्ड से निकाल दिया गया है, इसलिए आपके फॉर्मूला याद रखना, पर डिराइव तो मुझे करना ही पड़ेगा। जैसे कूलॉम्ब्स लॉ पढ़ा है ना आपने, that is K Q one Q two upon R square, but वो नहीं लगेगा यहाँ पे। उसकी वजह क्या है, क्योंकि जो कूलॉम्ब्स लॉ होता है that is valid for point charge, ये तो पॉइंट चार्ज नहीं है, this is a plate. तो अगर मान लीजिए ना कि कब कभी कोई डिस्ट्रीब्यूटेड बॉडीज होती है और उसके बीच में आपको फोर्स लगाना है, तो आपको क्या करना होगा ना, एक प्लेट की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी पड़ेगी। समझ में आ गया? और कुछ फॉर्मूलेज हैं जो प्रीवियस चैप्टर के हैं, मैं बता दे रहा हूँ। एफ इक्वल्स टू होता है क्यू इंटू ई, एक तो ये वाला फॉर्मूला है। दूसरा क्या है कि एक प्लेट के वजह से, मैंने बताया था कि इस प्लेट को तो इंसुलेट किया जाता है, मतलब इस प्लेट में केवल एक ही सीट है जो कि यहाँ पे, यहाँ पे है चार्ज, और वैसे ही यहाँ पे भी नेगेटिव चार्ज है। क्लियर हो गया? और एक सीट के वजह से electric field due to a sheet जो होती है वो होती है sigma upon two epsilon naught. और सिग्मा की जगह पे आप क्या रख सकते हो, सिग्मा होती है चार्ज अपॉन एरिया। मान लीजिए इस प्लेट का एरिया जो है वो क्या है, ए है, तो सिग्मा की जगह पे क्या होगी, क्यू अपॉन ए, तो क्यू अपॉन क्या होगी, two A epsilon naught. Clear हो गया आपको? जब गॉस लॉ पढ़ाऊंगा तो आप आ जाएगा, गॉस लॉ किसी को भी नहीं पढ़ाया गया है, तो गॉस लॉ जब पढ़ाऊंगा तो वो पूरा क्लास में ही चलेगी दोनों में।
तो ये आती है Q upon two epsilon naught. इसका मतलब electric field due to a sheet तो ये हो गई Q upon two epsilon naught. तो पहले आप पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालिए। देखिए एक पॉजिटिव प्लेट के वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा रेडियली आउटवर्ड होती है। रेडियली आउटवर्ड मतलब जैसे मान लो ये चार्ज है तो इससे बाहर की तरफ जाएगी इलेक्ट्रिक फील्ड, और अगर एक माइनस क्यू चार्ज है तो उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, अंदर की तरफ आती है, इस टाइप से होती है। ठीक है, तो ये सब कुछ कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी इसमें। ये पॉजिटिव चार्ज है मतलब इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, बाहर की तरफ होगी। मतलब इधर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे तो वो इस डायरेक्शन में होगी, ई प्लस क्यू। समझ में आ गया आपको? तो अगर आप electric field due to positive plate निकालोगे, प्लेट, तो क्या आएगी ये, ये वाले फॉर्मूले से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, Q upon two epsilon naught, और डायरेक्शन इस डायरेक्शन में होगी। क्लियर हो गया। अब आते हैं इस फॉर्मूले के हिसाब से। देखिए फोर्स की वैल्यू क्यू इंटू ई है ना, मतलब किसी भी प्लेट पे अगर कोई चार्ज क्यू है and if you are placing that charge plate in a value of electric field, it is going to experience क्या होगा, फोर्स। मतलब अगर किसी, अ, चार्ज्ड प्लेट को आप इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हो तो उस पर क्या लगता है, फोर्स लगता है, और उसका फॉर्मूला क्या है, F equals to Q into E है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है, अगर क्यू पॉजिटिव होगा तो फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, अलॉन्ग the direction of क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड। और अगर क्यू नेगेटिव होगा तो फोर्स की जो डायरेक्शन होगी वो opposite to the direction of क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड। तो आपको दिख रहा है ना कि ये माइनस क्यू है, तो अगर force on minus Q charged plate तो क्या होगी, माइनस क्यू चार्ज प्लेट पे। भाई अगर आपने माइनस क्यू रखा है तो फोर्स की डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट हो जाएगी ना, इसका मतलब इस पे जो फोर्स लगेगा वो इस डायरेक्शन में लगेगा, ये होगा फोर्स ऑन माइनस क्यू। तो अगर मैं फोर्स ऑन माइनस क्यू निकाल रहा हूँ तो क्या आती है फॉर्मूला, कितना चार्ज है इस पे, Q, we will take it direction minus Q, और इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है, क्यू अपॉन क्या है, two epsilon naught, vector form में ही रख दिया है मैंने, तो ये कितनी आ रही है, minus Q square upon two epsilon naught. ये माइनस साइन क्या सिग्निफाई कर रही है, अट्रैक्टिव नेचर। क्लियर हो गया आपको? तो अगर आप न्यूटन्स थर्ड लॉ लगा रहे हो, ये अगर इसको अपनी तरफ खींच रहा है इस फोर्स से, तो ये भी तो अपनी तरफ खींचेगा ना उसको, तो इसलिए माइनस क्यू भी इसको अपनी तरफ खींचेगा by a force F plus Q.
समझ में आ गया? तो हर capacitor में जो दोनों कंडक्टिंग प्लेट होती हैं वो दोनों कंडक्टिंग प्लेट एक दूसरे पे अट्रैक्टिव फोर्स लगाती हैं, और वो अट्रैक्टिव फोर्स की वैल्यू कितनी होती है? क्यू स्क्वायर अपॉन क्या होती है? टू एप्सिलॉन not. समझ में आ गया सबको? क्लियर हो गया? करिए नोटिस, मत करो यार।
ये ज़्यादा हो रहा है यार आज।
लिखिए energy stored in a capacitor, energy stored in a capacitor. देखिए मैंने आपको पहले ही बताया ना कि इसका डेरिवेशन निकाल दिया गया है, इसलिए डेरिवेशन नहीं फॉर्मूले की ज़रूरत है, ठीक है, पर मैं डेराइव करके बता दे रहा हूँ। जैसे डेरिवेशन ना अलग-अलग बुक में अलग-अलग दे रखा है, जो मैं कर रहा हूँ एस सी वर्मा में दे रखा है। जैसे मान लीजिए कि आप इनिशियली ये मानिए कि जो ये capacitor है ना, इसके दोनों प्लेट्स एक दूसरे के प्रॉक्सिमिटी में बहुत ही नियर है। मान लीजिए ये क्यू है, ये माइनस क्यू है, और इससे आपको इसको capacitor बनाना है, तो आपको पता है कि दोनों प्लेट्स के बीच में एक फाइनाइट सेपरेशन होना चाहिए। ये माइनस क्यू हो गया, और मान लीजिए इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या हो गई, डी हो गई। मतलब आपको यहाँ से ये बनाना है। तो आप खुद सोचो कि अभी मैंने आपको जो टॉपिक बताया है कि हर एक प्लेट दूसरे पे क्या लगाएगा, फोर्स। तो सपोज इस प्लेट को मैं फिक्स कर रहा हूँ, this place is fixed and this place moved, इसको मूव कर रहा हूँ। तो जैसे मान लीजिए आपको पता है कि अगर ये क्यू देखा जाए तो इस माइनस क्यू पे इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है ना, और फोर्स की वैल्यू कितनी थी, Q square upon two A epsilon naught, जो अभी डिराइव किया हमने। तो आप खुद सोचो कि अगर आपको इसको फिक्स करके इस वाली प्लेट को मूव करना है तो आपको जाहिर सी बात है ना इस डायरेक्शन में एक फोर्स लगाना पड़ेगा, जिसकी वैल्यू क्या होगी, एफ एक्सटर्नल। समझ में आ रहा है आपको? तो देखिए क्या होता है ना कि दो चीज़ें हैं जो कि क्लास 11 के कॉन्सेप्ट से ली गई हैं। जैसे मान लो अगर कोई बॉडी है, तुम इसको मूव कर रहे हो, तो जब अगर मान लो तुमने इसको ऐसे मूव किया तो जो भी तुम वर्क डन कर रहे हो ना वो दो चीज़ों में कन्वर्ट होगा, पोटेंशियल प्लस क्या होगा, काइनेटिक, क्योंकि इसकी काइनेटिक एनर्जी मिल रही है। लेकिन अगर तुम सोचो तुम बॉडी को बहुत ही स्लोली मूव कर रहे हो, तो जब तुम बहुत ही स्लोली मूव कर रहे हो तो काइनेटिक एनर्जी तो कांस्टेंट है ना, मतलब काइनेटिक एनर्जी को आप अप्रोक्सीमेटली क्या मान सकते हो, जीरो। तो जो भी आप वर्क डन कर रहे हो वो किसमें कन्वर्ट होगा, पोटेंशियल में। तो अगर मान लीजिए जो ये नेगेटिव प्लेट है, negative charge plate, negative charged plate, if it is moved स्लोली, तो आपको पता है कि जो work done by external force होगा that will be equals to क्या होगा, चेंज इन क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, अगर ये जो प्लेट है ये बहुत ही स्लोली मूव कर रहा है तो जो भी आप वर्क डन कर रहे हो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी में। क्लियर हो गया? और वो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, capacitor में स्टोर हो जाएगी। क्लियर हो गया आपको? जैसे आप एक थोड़ा सा एक दिमाग लगाइए कि अगर मान लीजिए कि कोई बॉडी सरफेस पे है और आप सरफेस से धीरे धीरे उठा रहे हो, तो एच हाइट उठा दिया आपने, तो आ, आपको पता है ना जब आप एच हाइट उठाए हो तो पोटेंशियल एनर्जी कितने, कितनी हो जाती है, एम जी एच हो जाती है, पढ़ा ही होगा। तो इसका मतलब अगर आप उस बॉडी को स्लोली मूव कर रहे हो ऊपर, तो जो आपने वर्क डन किया that will be equals to क्या होगा, change in potential energy, and that will be equals to क्या होगा, एम जी एच हो जाएगा। बहुत तेज मूव कर रहे हो तो जाहिर सी बात है कि जो आपका वर्क डन होगा वो दो चीज़ों में कन्वर्ट होगा, पोटेंशियल प्लस क्या होगा, काइनेटिक। इसलिए हमने प्लेट को बहुत ही स्लोली मूव किया हुआ है। समझ में आ गया आपको? तो एक बात बताइए, फोर्स एक्सटर्नल क्या होगा? फोर्स देखिए, अगर आप इसको बहुत ही स्लोली मूव कर रहे हो तो एफ एक्सटर्नल की अप्रोक्सीमेटली वैल्यू यही होगी ना। तो it means अगर स्लोली मूव हो रहा है तो एफ एक्सटर्नल की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली किसके इक्वल होगी, Q square upon two epsilon naught. आपको दिख रहा है एफ एक्सटर्नल उधर ही है, डिस्प्लेसमेंट भी उधर ही है, तो वर्क डन क्या होता है, एफ डॉट डी होता है ना, होता है ना एफ डॉट डी। तो ये क्या हो जाएगा, Q square upon two A epsilon naught into D, और एंगल कितना है, कॉस जीरो, डॉट में कॉस आएगा ना, तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, और ये जो वर्क डन है वो किसमें कन्वर्ट होगा, पोटेंशियल, मतलब यू की वैल्यू कितनी आएगी, क्यू स्क्वायर डी अपॉन क्या होगी, टू एप्सिलॉन not. अब अगर ये पैरेलल प्लेट capacitor है तो मुझे पता है कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या होती है, epsilon naught A by D. तो देखो आप इसको ऐसे लिख सकते हो ना, Q square upon two epsilon naught A by D, और epsilon naught A by D को क्या लिख सकते हैं, सी। तो पहला फॉर्मूला आ रहा है Q square upon two C, ये भी एक फॉर्मूला होता है एनर्जी स्टोर का, तो ये जो आपको याद रखनी है, एक ये फॉर्मूला है जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है वो बता रहा हूँ आपको। पता है पैरेलल प्लेट capacitor के लिए क्यू इक्वल्स टू क्या होता है, सी वी, तो रख दो इसमें। तो अगर आपने यहाँ पे सी वी रखा तो ये कितना आ रहा है, C square V square upon two C, ये सी से सी कैंसिल, तो फर्स्ट नेक्स्ट फॉर्मूला क्या आ रहा है, हाफ सी वी स्क्वायर। ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला फॉर्मूला है। क्लियर हो गया? तो this is, ये आप तब यूज़ करेंगे जब आपको चार्ज और सी पता है, ये आप तब यूज़ करेंगे जब आपको सी और क्या पता है, वी पता है, पर मोस्टली ये वाला फॉर्मूला यूज़ होता है। समझ में आ गया आपको? करिए नोटिस है।